Hello दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है। यहाँ पे आप ये देख सकते हैं ज़ीरोधा ब्रोकरेज कैलकुलेटर है, इसी को हम Excel पे कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर हम सिर्फ लेंगे इंट्राडे इक्विटी, यानी कि अगर आप सेम डे पे ख़रीदते हैं और बेचते हैं तो उसके लिए क्या चार्जेस आपको देने हैं ज़ीरोधा ब्रोकरेज पे। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आप बाय और सेलिंग अमाउंट डालते हैं, क्वांटिटी डालते हैं, तो नीचे आपको नेट प्रॉफिट भी लॉस दिखा देगा और टोटल टैक्सेस एंड चार्जेस भी आपको यहाँ पर दिखा देता है। तो इसी को अब हम Excel पे कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे मैंने Excel पे ये चीज़ें सारा फार्मूले के थ्रू यहाँ पर मैंने कैलकुलेट किया हुआ है, यानी कि ये शेयर्स के जो नाम है और यहाँ पर क्वांटिटी मैंने मेंशन किया है, बाय और सेल, ये तीनों चीज़ें डालता हूँ तो उसके हिसाब से मुझे यहाँ पर प्रॉफिट एंड लॉस और टैक्सेस निकाल कर मुझे दे देता है। तो इसी को बेहतर तरीके से समझने के लिए मैंने यहाँ पर इसको रो वाइज में लिया हुआ है ताकि मैं आपको सही तरीके से समझा सकूँ। दोस्तों ग्रॉस प्रॉफिट निकालने के लिए आप क्या करेंगे, सेलिंग प्राइस में से बाय प्राइस माइनस करोगे तो ये आ गया। इसमें से आपको मल्टीप्लाई करना है क्वांटिटी, जितने भी क्वांटिटी आपने ली थी उसको आप यहाँ पे करेंगे तो ये आपका ग्रॉस प्रॉफिट निकल के आ गया। और नेट प्रॉफिट में क्या करेंगे, जो ग्रॉस प्रॉफिट है ना सी सिक्स में उसको माइनस कर देंगे सी एट से, जो कि टोटल टैक्सेस एंड चार्जेस हैं जो कि ज़ीरोधा चार्ज करता है। टर्नओवर निकालने के लिए मैंने क्या किया, बाइंग प्राइस और सेलिंग प्राइस को प्लस कर दिया, सम कर दिया, उसको मल्टीप्लाई कर दिया क्वांटिटी से, तो ये टोटल टर्नओवर निकल के आ गया है। तो इसको हम फार्मूला में आगे यूज करेंगे, ठीक है। अब हम यहाँ ब्रोकरेज निकालने के लिए आते हैं। तो ब्रोकरेज निकालने के लिए अब ये जो चीज़ें हैं ये आपको कहाँ से मिलेंगी, तो ये अब जैसे कि ब्रोकरेज कैलकुलेटर आप Website खोलोगे तो नीचे आप स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको दिखने को मिल जाएगा ऑल चार्जेस एक्सप्लेन पे क्लिक करोगे, नीचे आओगे तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा इंट्राडे का इक्विटी इंट्राडे की पूरे चार्जेस आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करके मिल जाएगा। यानी कि ब्रोकरेज का ये है और ये सेल साइड पे ये ट्रांजैक्शन चार्ज हो गया, जी एस टी, इस तरह से आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो अब हम कैलकुलेट करेंगे ब्रोकरेज। ब्रोकरेज कैलकुलेट करने का रूल क्या है, ज़ीरोधा कहता है कि अगर आप zero point zero three percent या twenty rupees per executed order, यानी कि आपने यहाँ पे दो ऑर्डर एग्जीक्यूट किए हैं, अगर आप सो बाय करके सेल करते हैं तो बाय एक एग्जीक्यूशन हुआ, दूसरा सेल करने पे एग्जीक्यूशन हुआ, यानी कि आपको फोर्टी रुपीज़ मैक्सिमम यहाँ पर देने हैं, या तो आपको zero point zero three percent देने हैं या तो फोर्टी रुपीज़ देने हैं, इन दोनों में से कम जो भी हो, which is is lower. सबसे पहले हम परसेंटेज में कैलकुलेट करते हैं। तो परसेंटेज कैलकुलेट करने के लिए सबसे बेहतर तरीका ये होता है मान लो कि ये ट्वेंटी है, ट्वेंटी का मुझे टू परसेंट निकालना है, तो ट्वेंटी का टू परसेंट निकालने के लिए मैं क्या करूँगा, ट्वेंटी में क्या करूँगा, टू डिवाइडेड हंड्रेड, जितने भी परसेंटेज आपको निकालने हैं उसको डिवाइड करना है हंड्रेड से। एक तो ये तरीका हुआ। दूसरा तरीका ये हुआ कि टू लिखना है और साथ में परसेंटेज भी मेंशन कर देना है। तीसरा तरीका ये हुआ कि यहाँ पर zero point zero zero two निकालना है, जीरो पॉइंट जीरो टू से आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो ये जीरो पॉइंट जीरो टू कैसे हुआ है आया, आपको अगर पता नहीं चलता कि पॉइंट कितने लगाने हैं, जीरो कितने लगाने हैं पॉइंट के बाद, तो आप सिंपल कीजिए, आपको निकालना है कितने परसेंटेज है, टू परसेंटेज आपको निकालना है, इसको डिवाइड कीजिए हंड्रेड से, उसके बाद जो भी आपका यहाँ पर नंबर आता है उसी से आपको यहाँ पर मल्टीप्लाई करना है। तो ये तरीका है आ, किसी भी नंबर का परसेंटेज निकालने के लिए। तो यहाँ पर हमें निकालना कितना है, zero point zero three percent. तो यहाँ पे मैं लूँगा इन तीनों में से इन तीनों में से तरीका मुझे सबसे बढ़िया ये बेहतर तरीका ये लगता है, ठीक है। तो पहले हम ये जान लेते हैं कि zero point zero three और डिवाइडेड हंड्रेड इसमें कितने जीरो और लगेंगे, तो टू जीरो लगेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर टू जीरो लगे हैं। तो यहाँ पर मुझे टर्नओवर निकालना है। पहले टर्नओवर हमने यहाँ पहले ही फार्मूले के थ्रू यहाँ से निकाला हुआ था, इसमें हम मल्टीप्लाई करेंगे zero point zero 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 three, तो ये आपका परसेंटेज निकल के आ गया। और मैक्सिमम कितना था, फोर्टी। तो कहने का मतलब ये है कि फोर्टी और सेवेंटी पॉइंट टू फाइव में मिनिमम कौन सा है, कम कौन सा है, लोअर कौन सा है, सेवेंटी। तो सेवेंटी आपको चार्जेस देने होंगे। अगर ये चार्जेस बढ़ जाते हैं, अब जैसे मैं यहाँ पर इसका अमाउंट बढ़ा देता हूँ आपको एक समझाने के चक्कर के लिए, तो आप देखेंगे तो फोर्टी और ninety five one nine five में सबसे छोटा कौन सा है, फोर्टी। तो फोर्टी आपको देना है, वन नाइन फाइव आपको नहीं देना है। तो इस फार्मूला का रूल इस तरह से ये आपको कह रहा है कि which is lower. अब इन दोनों को हम फार्मूले में कैसे लगा सकते हैं। अब देखो यहाँ पर हम क्या करेंगे, मिनिमम फार्मूला का इस्तेमाल करेंगे, एम आई एन. कई लोग इसके लिए if function का भी इस्तेमाल करते हैं, तो ऐसे लॉजिक के लिए मैं मिनिमम फार्मूला का इस्तेमाल करता हूँ, जो कि बहुत ही इजी मुझे लगता है। तो ये हमने कैलकुलेट किया, यानी कि परसेंटेज निकाला, मिनिमम फार्मूले के अंदर हम डाल देंगे, पहले नंबर में कोमा लगाएंगे, दूसरे में फोर्टी, यानी कि इसका जो आंसर आया और फोर्टी, इन दोनों में से जो भी मिनिमम होगा वो अपने आप बाय डिफॉल्ट ये ले लेगा। तो देखा आपने यहाँ पर सेवेंटी फाइव इसने ले लिया। यहाँ पर अगर मैं अमाउंट बढ़ाता हूँ तो ये क्या लेगा, फोर्टी ही लेगा। तो हमने यहाँ पे ये फार्मूला लगाया था, इसको मैंने राउंड अप में भी लगा लिया। इसको अभी हम अब जो ज़ेरोधा की जो कैलकुलेशन है वहाँ से भी हम मैच करेंगे, वहाँ पर पॉइंट का ही फ़र्क पड़ेगा राउंड अप में, इसलिए यहाँ पर राउंड अप का लगाते हैं हम। तो राउंड अप का हमने टू पॉइंट से राउंड अप का फार्मूला लगा के इसको हमने राउंड अप ले लिया। अब हम बात करते हैं एस टी टी और सी टी टी टी। यहाँ पे भी देखोगे तो आप निकालना है zero point zero two five percent on the sell side. अब यहाँ पर हमें सिर्फ सेल साइड का टर्नओवर निकालना है, क्योंकि इसने यहाँ पे स्पेसिफाई कर दिया है। तो आ, निकालने के लिए क्या करेंगे आप, यहाँ पर हम पहले टर्नओवर लेंगे सेल साइड का, तो टर्नओवर का प्राइस मल्टीप्लाई क्वांटिटी, तो ये सेल साइज का टर्नओवर आ गया, इसको हम ब्रैकेट में ले लेते हैं। इसी का मुझे निकालना है zero point zero two five percent, यानी कि टू जीरो और लगा देना है। तो यहाँ पे हम क्या लगाएंगे, टू जीरो और लगा देंगे। कैसे, तो आप यहाँ पे देखें zero point zero two five percentage one hundred, तो जितने भी परसेंटेज इसमें टू जीरो और लगाना पॉइंट के बाद समझ में नहीं आता तो आप इस तरह से देख सकते हैं। तो यहाँ पर टू जीरो और लग गया ना, टू जीरो एक और जीरो, यानी कि ट्रिपल जीरो टू फाइव से इसको मल्टीप्लाई करना है। तो ये सेल साइड का ध्यान रखिएगा, सेल साइड के लिए ना मल्टीप्लाई करेंगे zero point zero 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 two five, तो ये आपका यहाँ पे निकल कर आ गया। इसका राउंड अप ले लेंगे, सीधा हम जीरो लेंगे क्योंकि जीरोधा में इसने जीरो ही लिया हुआ है, ब्रैकेट लगाएंगे और यहाँ पे जीरो यानी कि पॉइंट के बाद कुछ भी ना ले। तो यहाँ पर जो अभी हमने राउंड अप लिया है जीरो में लिया है, तो जीरोधा के अंदर भी इसी तरह का ये मेंशन किया गया हुआ है। इसी तरह से ट्रांजैक्शन चार्ज भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं, तो zero point zero zero three four five इसमें और डबल जीरो ऐड कर सकते हैं, से आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे मैंने मेंशन किया हुआ है। जी एस टी निकालने के लिए आप ब्रोकरेज प्लस ट्रांजैक्शन यानी कि ये दोनों को प्लस करना है, इसके ऊपर एटीन परसेंट निकालना है। तो एटी परसेंट से कैलकुलेट करेंगे तो कैसे आएगा, एटीन परसेंट कैलकुलेट करेंगे तो वन पॉइंट वन एट से कैलकुलेट करेंगे तो ये एटीन परसेंट है इसका मतलब। उसी तरह से ten rupees per crore plus G S T, तो ये आपको मैं समझाता हूँ, इसमें थोड़ा सा हम और फार्मूला छोटा करेंगे। तो पहले हमें टेन करोड़ का निकालना है, जैसे कि टेन यहाँ पे ले लेता हूँ, उसको अगर मैं डिवाइड करता हूँ टेन करोड़ से, इसका कहने का मतलब है कि टेन मतलब सॉरी एक करोड़ अगर आपका जो टर्नओवर है उसके ऊपर आपको टेन रुपीज़ से भी चार्जेस देने होंगे, और जो भी आपका निकल के आया ना उसके ऊपर आपको जी एस टी भी देना है एटीन परसेंट। तो यहाँ पर टेन करोड़ लगाएंगे, हज़ार, दस हज़ार, लाख, दस लाख, सौ लाख, तो ये क्या आ गया five zero point five zero one से आपको कैलकुलेट करना है सेवी चार्ज निकालने के लिए। तो पहले टर्नओवर हमने ये ले लिया, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे point zero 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 four one, तो ये आपका निकल के आ गया है सेवी चार्जेस। इसमें अब जी एस टी भी ऐड करना है, तो इसी का जी एस टी निकालने के लिए क्या करेंगे, टर्नओवर ले लेंगे point zero point zero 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 one, तो ये आ गया आपका। इस पर हम लगा देंगे eighteen percent G S T multiply zero point one eight, ये हो गया। अब इसको अब इसको यहाँ पे ऐड कर देंगे हम इस तरह से, प्लस ब्रैकेट में ले लेते हैं ताकि कुछ कंफ्यूजन ना हो। तो इसको हम राउंड अप में लेंगे टू ले लेते हैं राउंड अप में, मतलब ब्रैकेट, तो ये जीरो पॉइंट जीरो सेवन निकल कर आ गया। तो यहाँ पर आप देख रहे हो, यहाँ पर इसको हम फार्मूला को छोटा भी कर सकते हैं। तो ये नॉर्मली हम करते हैं जिसको ज़्यादा नॉलेज नहीं होती है, तो ये नॉर्मली इस तरह से किया जाता है। जब भी अगर आप कोई भी परसेंटेज निकालते हैं, उसके ऊपर भी परसेंटेज निकालने के बाद जो भी अमाउंट है उसके ऊपर भी अगर परसेंटेज निकालना है तो उसको हम इस तरीके से कर सकते हैं। तो इसको हम करेंगे कैसे, पहले तो हमने जो भी कैलकुलेट किया था ये वाला ले लेंगे, जो भी इसकी फर्स्ट वाली कैलकुलेशन थी हमारी सी नाइन यानी कि टर्नओवर आपका zero point zero zero one करके जो भी था, इसको हम कॉपी कर लिया मैंने। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे लगाने वन प्लस और लास्ट जी एस टी कितना परसेंट था one point eight bracket close multiply, और वो कैलकुलेशन आपको डाल देनी है। जिसका मतलब ये होगा जो भी इसकी जो कैलकुलेशन है ना, इसकी कैलकुलेशन इसको भी आप ब्रैकेट में डाल दीजिए ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। इसको आप इसको आप ब्रैकेट में डाल के इसको मैं करता हूँ एंटर प्रेस, यानी कि ये करता क्या है, यानी कि ये जो आपकी कैलकुलेशन आई ये एक से मल्टीप्लाई करेगा तो सेम आंसर आएगा, और इससे मल्टीप्लाई करेगा यानी कि एटीन से हम मल्टीप्लाई ही तो कर रहे हैं जो भी हमारा आंसर आ रहा है। तो इसलिए शॉर्ट तरीका होता है, यहाँ पर हमें आ, ये दो बारी ये मेंशन करने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर दोनों में कॉमन था तो इस कॉमन को मैंने यहाँ पर ब्रैकेट में लेकर इस तरह से इसको कर दिया है। इसको अब यहाँ पर राउंड अप लगा देंगे, ब्रैकेट ओपन, और यहाँ पर टू ले लेंगे और ये आ गया जीरो पॉइंट जीरो सेवन। यहाँ पे भी ये आंसर, यहाँ पे भी आंसर, और आपको यहाँ पे भी देखने को ये वाला आंसर मिल जाएगा। और इसी तरह से दो, दोस्तों जैसे हमने ब्रोकरेज कैलकुलेट किया था मिनिमम वाला, यहाँ पे भी मिनिमम वाला है, लेकिन यहाँ पे क्या है ऑन the Y side पे सिर्फ। तो यहाँ पे क्या करें zero point zero zero three percent या थ्री हंड्रेड, तो यहाँ पे भी हमने मैंने वही किया हुआ है, ठीक है। तो बाई साइड के निकालने के लिए पहले सी थ्री में क्या था हमारा बाई का, और ये सी फाइव में क्वांटिटी, तो हमने बाई साइज का टर्नओवर ले लिया, इसको मल्टीप्लाई कर दिया zero point zero zero three से और कोमा में थ्री हंड्रेड डाल दिया। तो इन दोनों में से जो भी छोटा होगा मिनिमम के थ्रू वो ले लेगा, उसको राउंड अप में यहाँ पे मेंशन दिखा देगा। दोस्तों ये वाली Excel शीट आपको डाउनलोड करनी है तो AvyMank dot com, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसके डाउनलोड वाले सेक्शन में जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसी को मैंने वहाँ पर Excel में देखेंगे तो ये सारा मैंने यहाँ पर वही सेम फार्मूला लगाकर यहाँ पर मैंने ये किया हुआ है। दोस्तों इस वीडियो में अगर आपको कुछ समझ में आया है, आपने कुछ नया सीखा है, तो इस वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। आपके पास कुछ क्वेश्चन क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट कर सकते हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, ताकि अगर मैं कोई नई वीडियो डालता हूँ उसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाएगी। मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।